Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो Video लेके आ रहा हूं, देखिए बात करेंगे ऑप्टिकल फाइबर सेक्टर के स्टॉक्स की। ऑप्टिकल फाइबर आपको पता है कितना इंपॉर्टेंट मैं कहूंगा ऑप्टिकल फाइबर है। जिस तरीके से इंडिया के अंदर एक डिजिटल इंडिया का कैंपेन, हम बहुत सारी वीडियोज इसके ऊपर क्रिएट करते हैं, लेकिन अगर आप देखोगे तो स्टॉक्स वही स्टॉक्स हैं, कोई नए स्टॉक्स नहीं है। मल्टी बैगर शेयर मैं इनको इसीलिए कहूंगा क्योंकि ऑलरेडी एक स्टॉक ने तो तूफान मचा दिया और किस तरीके से उसने आपको पिछले एक साल के अंदर जो पैसा बना के दिया वो काबिले तारीफ मैं कहूंगा काफी हटके। चलिए देखते हैं, समझते हैं इन स्टॉक्स को आज किस हालत में पड़े हुए हैं, उनको समझने की कोशिश करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और मैं आपको यही कहूंगा, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, सिखाते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, साथ के साथ रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर टॉप प्रायोरिटी आपकी हमेशा होनी चाहिए। और Stock Market Investment के ऊपर जो भी रिस्क मैनेजमेंट है उसकी अवेयरनेस आपको अपने तक ही सीमित नहीं रखनी, अपने सराउंडिंग्स में भी उस रिस्क की अवेयरनेस को जरूर समझाएं। क्योंकि क्या होता है कि अभी बुल मार्केट है, हर कोई बिना अंडरस्टैंडिंग के, रिस्क की अंडरस्टैंडिंग के खरीदने लग जाएगा, बाइंग करने लग जाएगा। जब सिचुएशन एकदम बिगड़ेगी तो definitely they will lose too much. तो इसीलिए रिस्क की अवेयरनेस के बारे में सबको बताएं कि how to manage the risk. और यही सारी चीजें हमने मेंबरशिप वाली सीरीज में भी काफी डिटेल में बात कर रखी है। Sterlite Technologies Limited, अगर मैं बात करूं ऑप्टिकल फाइबर सेगमेंट के टॉप क्वालिटी स्टॉक की, तो मुझे जो नाम याद आता है वो है Sterlite Technologies Limited. बहुत ही पसंदीदा स्टॉक मैं इसको कहूंगा क्योंकि ये अपने सेगमेंट का लीडर है। दूसरा स्टॉक जो मैं अक्सर आपके सामने बात किया करता हूं वो है हिमाचल फ्यूचरिस्टिक कम्युनिकेशन लिमिटेड। ये ऑप्टिकल फाइबर के साथ साथ उसको फाइबर की पूरी की पूरी मैं कहूंगा इंस्टॉलेशन, मेंटेनेंस, सारा काम इसके अंडर है। बहुत सारे ऑर्डर्स इसको मिलते रहते थे। ये देखिए दोनों स्टॉक्स को अगर आप देखोगे तो ऑलमोस्ट सिमिलर पीई पे ट्रेड कर रहे हैं और मार्केट कैपिटलाइजेशन वाइज क्योंकि यहाँ पे बहुत जबरदस्त मूव आया तो इसीलिए ये स्टॉक में आपको देख रहा होगा कि मार्केट कैपिटलाइजेशन बहुत जबरदस्त बढ़ गया। अब ये दोनों स्टॉक्स में आज ऐसा नहीं है कि पहली बार आपके लिए लेके आ रहा हूं। जरा ये देखिए किस तरीके से हमने इस स्टॉक को सत्रह रुपीज के लेवल से पिछले साल नवंबर में आपके लिए Video क्रिएट किया था कि भैया बहुत इंपॉर्टेंट जो है टाइम चल रहा है, ये स्टॉक में अपॉर्चुनिटी बनती हुई दिख रही है। आप क्लियरली देखिए सत्रह रुपीज का ये लेवल, और मैं आपको ये कहूंगा कि नवंबर का, अक्टूबर की ये वीडियोज को जरूर देखें क्योंकि इससे आपको, आप सोचोगे कि प्राइस अब मूव कर चुका है, आप देख के क्या फायदा, लेकिन जब आप इन वीडियोस को देखोगे definitely you will learn lot of things. कैसे? क्योंकि प्रोसेस जो है वो अक्रॉस, मैं कहूंगा आगे आने वाले टाइम पे ये प्रोसेस कॉमन रहेगी, ये बदलेगी नहीं। स्मार्ट मनी के कॉन्सेप्ट जो हम यूज करते हैं वो वही रहते हैं, किस तरीके से इंपल्स और करेक्शन की अंडरस्टैंडिंग वो वही रहती है, करेक्शन कैसे रिजॉल्व हो रहा है वो अंडरस्टैंडिंग वही रहती है, lower time frame, higher time frame, multi time frame जिसको मैं कहता हूं वो वही रहती है। So it is most important thing to understand the process. RSI के कॉन्सेप्ट हम बात करते हैं तो ये नवंबर का Video जरूर देखें, बहुत कुछ सीखने को आपको यहाँ पे मिलेगा। उसके अलावा अगर मैं बात कहूँ स्टरलाइट टेक्नोलॉजीज का, ये न्यू ईयर का Video जनवरी टू पे जब हमने क्रिएट किया था, जब ये बहुत इंपॉर्टेंट रेंज को ब्रेकआउट किया था और बहुत ही इंपॉर्टेंट ये रेंज थी जिसके बारे में हमने कई बार बात करी थी, और इस Video को भी जरूर देखें। ऑप्टिकल फाइबर के स्टॉक्स में ये दो मैं अक्सर कवर करता हूं। एक कई बार हम Aksh OptiFiber की भी बात करते हैं, वो बहुत छोटा यहाँ पे अभी है, और साथ के साथ ये HFCL देखिए। फिर फरवरी की सीरीज में हमने फिर आपके लिए एक Video क्रिएट किया था यहाँ पे ऑप्टिकल फाइबर सेगमेंट का, तब इसका सेकंड लेग चल रहा था और ये ट्वेंटी नाइन की प्राइस पे ट्रेड कर रहा था। इन वीडियोज को जब आप देखोगे तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बट आज हम यही नहीं, आज हम करंट स्टेटस की यहाँ पे बात करने वाले हैं, पास्ट को भी समझेंगे, करंट स्टेटस के ऊपर बात करेंगे। देखिए जब हम यहाँ पे नवंबर की बात करें तो बिल्कुल ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला क्या है। कई लोग सोचते हैं कि रातों रात यहाँ पे कमाई हो जाए, लेकिन जब आप प्रोसेस को समझोगे ना तब आपको ये चिंता करने की जरूरत नहीं कमाई की, क्योंकि आपको पता है लॉस आपके हाथ में है, कमाई मार्केट के हाथ में है। लॉस आपके हाथ में मतलब if you are buying at this level, understanding the correction resolution, you know your risk, maximum risk आपका यहाँ पे है, तो कभी भी आपको बड़ा लॉस नहीं होगा। ये मार्केट का गोल्डन फॉर्मूला है, बड़े लॉस को अवॉइड करना है। जनरली होता क्या है, this is human nature और एक टेंडेंसी होती है, ह्यूमन इमोशंस होते हैं कि हम क्या करते हैं यहाँ पे, भाई नहीं नहीं, हम अपनी प्लानिंग के अगेंस्ट चले जाते हैं। प्लान हमने जरूर किया है भाई अगर इससे नीचे जाए तो हम यहाँ पे लॉस बुक कर लेंगे, लेकिन होता क्या है, होता क्या है कि हम लॉस को, इतना बड़ा लॉस होते हम सोचते हैं नहीं यार ये लॉस और बड़ा नहीं होगा, और ये सोचते सोचते हम उस लेवल को भूल जाते हैं जहां पे हमें निकलना होता है, और उसके बाद वो छोटा छोटा लॉस आपके लिए बहुत बड़ा होता रहता है। आज की डेट में इस स्टॉक को आपके सामने लाने का मकसद क्या है, देखिए इंपल्स बनी और बढ़िया दो महीने की करेक्शन आई, फिर से इंपल्स बनी और एक काइंड ऑफ फिर से मैं कहूंगा ये करेक्शन मुझे देखने को मिली है, जो कि अगर आप देखो अभी के टाइम पे स्टॉक्स आसमान पे पहुंच चुके हैं, अपनी पीक को क्रॉस करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे अभी भी वो बैंडविड्थ बाकी है, वो पोटेंशियल बाकी है। तो ये कहीं ना कहीं इस एरिया में जाने की आगे इसका टारगेट रहेगा। और इस एरिया में देखिए, जब आप प्रोसेस को फॉलो करते हो तो आप ये नहीं सोचते कि स्टॉक 300 से 3000 सीधे जाएगा। आपको पता है स्टॉक 300 से 3000 जाएगा तो definitely it will give lot of opportunities, different set of opportunities. मान लो इसी इंपल्स लेग के अंदर आप देखोगे there will be many opportunities using smaller time frame. यही तो है, this is called fractal nature of market and this is the basic of price action, this is the basic of smart money concepts. Smart money concepts के बारे में जब भी आप पढ़ते हो कि कैसे स्मार्ट मनी मार्केट में पंप हो रही है, शेयर में पंप हो रही है, so this will, you will understand the fractal nature of market. ये स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट्स आप देखिए, अब यहां से लेके यहां तक के सफर में you will get many many, मैं कहूंगा correction using smaller time frame. जैसे ये मंथली का तो डेली पे दो तीन करेक्शंस आपको देखने को मिल सकती है यहाँ पे। और अब मैं इसी पार्ट को इसीलिए आज आपके लिए ये वीडियो लेके आए, और अब मैं जरा सा समझूंगा। देखिए आरएसआई, देखिए मुझे बहुत ही पसंद आता है वो सेटअप जब मुझे आरएसआई 60 के एरिया को क्रॉस करके 60 पे सपोर्ट लेता है, या आरएसआई के रेंज शिफ्टिंग जब होती है, ये एंड्रू कार्डवेल जी के कॉन्सेप्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। और आरएसआई का ये लेवल अगर मैं आपको दिखाऊं आपको यकीन नहीं होगा, लेकिन ये अभी मंथली चार्ट है। इसी चार्ट को HFCL के मंथली चार्ट में आप देखोगे तो आप फैन हो जाओगे देख के आरएसआई के इस पर्टिकुलर सेटअप का। Why we call it low risk high momentum setup? You can just see the rally from 30 rupees to the 90s. और हम इसीलिए फरवरी की सीरीज में आपके लिए इस स्टॉक का भी वीडियो लेके आए थे। अब देखिए इन वीडियोस को, पुरानी वीडियोस को आप देखिए, you will learn lot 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 of things. मैं कहूंगा ऑप्टिकल फाइबर के ये स्टॉक जरूर है, फंडामेंटली आपको पता ही है। और अभी ये करेक्शन चल रही है क्योंकि इतनी बड़ी डेफिनेटली रैली आती है तो वी नीड सम करेक्शन, और ये करेक्शन रिजॉल्व हो गए तभी आपको मौका आगे मिलेगा। Now coming on to again the Sterlite Technologies part, छोटे टाइम फ्रेम पे जाएंगे, समझने की कोशिश करेंगे। जैसा कि मैंने आपको कहा कि इस पूरी इंपल्स के दौरान जो कि यहां से स्टार्ट हुई है, और लास्ट टाइम पे हम आपके लिए वीडियो इस सीरीज में लेके आए थे, फिर करेक्शन आया। देखिए बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट होता है जब भी ब्रेकआउट हो जाए तो पुल बैक आ जाए। ये देखिए प्राइस, ये प्राइस देखिए, ये प्राइस देख रहे हो अब आप, ये बिल्कुल उसी एरिया में यहाँ पे फिर देखिए जंप और फिर डाउन, फिर देखिए कितना, देखिए आपको यकीन नहीं होगा तो कि कितनी correction, one correction, two correction, और धीरे धीरे करके ये ऊपर जाते गए और फिर से ये करेक्शन आई है और ये रिजॉल्व हो रही है, और इसीलिए और पिछले वीक का बड़ा वॉल्यूम इसीलिए आपके सामने ये स्टॉक आज की डेट में आया। अब साथ में मैं आपको इसी स्टॉक को अगर वीकली पे देखूं तो बहुत बढ़िया upside momentum, MACD central line से ऊपर। Now we will learn how this correction is unfolding in front of you.
अब देखिए होता क्या है कि जब भी देखिए अब इसको, इसमें आपको दो लर्निंग मिलने वाली है। एक तो ये पार्ट देखोगे आप, clear cut rejection and you will understand कि दिस ये इक्वल हाइज बन चुके हैं। अब इक्वल हाइज जब बनते हैं तो डेफिनेटली आपको रिजेक्शन का कैसे पता लगता है? रिजेक्शन का पता लगता है this existing structure need to be broke, मैं कहूंगा इसको कहते हैं ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, मतलब एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर ब्रेक होगा and there will be a pull back kind of scenario. ये देखिए, और वापसी जब होगी तो डेफिनेटली क्योंकि we are again in a bull market and जहां पे जो करेक्शन है वो वापसी यहां पे रिजॉल्व होगा, तो करेक्शन रिजॉल्व होने के सिग्नल आपको देगा। कैसे देगा? अगेन मैं आपको हर बार इसी को और मेंबरशिप वाली सीरीज में इसके बारे में काफी डिटेल में चर्चा करी हुई है, आप इसको देखिए। जब वापसी होगी तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ सिग्नल आपको जरूर मिलेगा। और यहां पे ये देखिए, अब आप lower low, lower low, lower low, higher low, high point, higher high, higher low. अब आप कहोगे वाह, देखिए, देख रहे हो सिमिलर सिचुएशन। तो इसीलिए अब देखिए आपको अगर थोड़ा सा आप इसको डिटेल में समझोगे तो ये देखोगे आप कि जैसी ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ, ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ कि नहीं हुआ। अगर मैं बात करूं यहाँ पे स्मार्ट मनी की कॉन्सेप्ट्स की, ऑर्डर ब्लॉक की बात करते हैं अगर, तो यहाँ पे एक होता है बुलिश ऑर्डर ब्लॉक जिसको कहते हैं। जब भी इस तरीके से प्राइस ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होता है तो there is a bullish order block, मतलब इस रैली से पहले जो लास्ट कैंडल बनी है रेड वाली, this is called bullish order block. And bullish order block तक टेंडेंसी होती है प्राइस की आने की, इसको टच करने की। तो जो स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट वाले लोग होते हैं, they just put a limit order in these areas to buy, just by anticipating the thing. वो वेट नहीं करते, वो इस एरिया में यहाँ पे लिमिट बाय लगा देंगे और यहाँ पे अपना स्टॉप लॉस लगा देंगे। आपको क्या क्या बात है, ये तो बहुत ही अच्छी चीज है। देखिए, बट कंफर्मेशन के लिए आप देखोगे चीजें रिजॉल्व हो रही है, आप ये एंट्री एरिया, ये आपका स्टॉप लॉस, तो दो चीजें होगी। और दूसरी चीज, इसी चीज को अगर आपको डेली के हिसाब से देखना है, then you can just go to the smaller time frame and understand how this correction is unfolding और how this correction is getting resolve. तो उससे आपको एक और इंपॉर्टेंट पार्ट और एक लो रिस्क एरिया मिल जाता है। और देखिए सिचुएशन, तो अभी क्या बन रहा है, किस तरीके से सिचुएशन बन रही है, higher high, higher low, higher high, higher low. देखिए फिर से सिचुएशन बनेगी और फिर कहोगे आप वाह ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट बने। Look at the volume of these last two days volume, this is again a very important to think to understand the volume part. तो ये हमने स्टेरलाइट टेक्नोलॉजीज की बात करी। HFCL को शेयर को भी अगर आप देखोगे छोटे टाइम फ्रेम पे, तो अभी आ, अभी मैं आपको लेके चलता हूं डेली टाइम फ्रेम पे कैसी सिचुएशन बन रही है। तो ये एक स्टेप पीछे चल रहा है अभी, एक स्टेप पीछे मैं क्यों कह रहा हूं, देखिए ये रिजॉल्व हुआ, ये आया, ये रिजॉल्व हुआ, ये अभी यहाँ पे आया सिचुएशन, ये यहाँ पे रिजॉल्व होने की कोशिश कर रहा है। तो 76 इज द इंपॉर्टेंट, क्योंकि इस स्टॉक में बहुत जबरदस्त तेजी देखने को मिली थी, तो स्टॉप लॉस यहाँ पे अपने मैं कहूंगा टाइट रख के चले अगर प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे देखने को मिले।
तो डेफिनेटली और टारगेट अभी धीरे धीरे करके, ज़्यादा नहीं, फर्स्ट ऑफ ऑल इस एरिया में, और अगर इस एरिया को पार करना होगा तो definitely it will give you some consolidation near to this area और some kind of pull back near to this area और some kind of small correction near to this area. तो चलिए फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस Video को। उम्मीद करता हूँ Video आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो Video को शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, और मैं आपको यही कहूँगा कि प्राइस एक्शन सीखते रहे, सिखाते रहे और प्रैक्टिस करते रहे। Thank you.